तो हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल EnD GURU में, जहां पर मैं क्लास टेन की मैथ्स से रिलेटेड क्वेश्चन लाता रहता हूं और कुछ मैट्रिक भी। तो दोस्तों आज मैं फिर से हाजिर हूं एक और मैथ ट्रिक लेकर, जिसका नाम है द ग्रेट SIMPLIFICATION TRICK. जी हाँ दोस्तों, द ग्रेट SIMPLIFICATION TRICK. इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे किसी भी सिंप्लीफाई वाले क्वेश्चन को कितने इजी तरीके से कैसे कर सकते हैं मात्र कुछ सेकंड के अंदर। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना, अगर आप इस वीडियो को पूरा देखो तभी आपको ट्रिक अच्छे समझ आ पाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैंने इस वीडियो में टॉप सेवन क्वेश्चन लिए हैं जो कि अक्सर COMPETITIVE EXAMS में पूछे जाते हैं। तो मेरा पहला क्वेश्चन है, जो मैंने फर्स्ट क्वेश्चन लिया है वो है बहुत सिंपल क्वेश्चन है। जैसे अक्सर ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं COMPETITIVE EXAM में, सिक्सटी सेवन और इसी का रिवर्स दे देंगे सेवेंटी सिक्स, आपको इन दोनों को ऐड करना है। तो दोस्तों अब मैं ट्रिक क्या है, आपको करना क्या है, सिंपली जब भी आपका ऐड हो तो आपको इलेवन से मल्टीप्लाई कर देना है, जो कि इनमें बड़ा नंबर होगा। आप बड़ा नंबर कौन सा देख पा रहे हैं, सेवेंटी सिक्स, और जब सेवेंटी सिक्स को आपस में प्लस कर दो, सेवन प्लस सिक्स थर्टीन, आपको इलेवन से उसको मल्टीप्लाई कर देना है। जब आप इलेवन को थर्टीन से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर कितना आएगा, वन फोर्टी थ्री। दोस्तों आपका यही आंसर है, जब आप सिक्सटी सेवन को सेवेंटी सिक्स से प्लस करोगे तो आपका आंसर आएगा वन फोर्टी थ्री। दोस्तों अगर यहीं पर माइनस हो जाता तो उसकी भी ट्रिक बता देता हूँ आपको। जैसे सेकंड टाइप, सेकंड क्वेश्चन है, जब यहाँ पे माइनस आ जाए, जैसे सिक्सटी सेवन माइनस सेवेंटी सिक्स, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे माइनस है तो आप क्या करोगे, जब सिक्सटी सेवन से आपको ही पता है, जब सिक्सटी सेवन में से बड़ा नंबर माइनस करोगे तो अगर माइनस करोगे तो बड़ा वाला साइन आ जाता है, माइनस साइन आ जाएगा, तो आप माइनस को पहले बाहर निकाल लो। जब भी दोस्तों आपका माइनस हो तो आप नाइन से मल्टीप्लाई करोगे। जैसे यहाँ पे प्लस था तो हमने इलेवन से मल्टीप्लाई किया था, यहाँ पे माइनस इसलिए हम नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे। नाइन इंटू यहाँ पे बड़ा नंबर कौन सा है, सेवेंटी सिक्स। अब यहाँ पे सेवन माइनस सिक्स कितना होता है, वन, वन लिख दो। अब minus nine into one equal to minus nine. दोस्तों यही आपका आंसर हो जाएगा। जब आप सिक्सटी सेवन में से माइनस सेवेंटी सिक्स माइनस करोगे तो आपका आंसर आएगा माइनस नाइन। तो दोस्तों अब थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। अब तीसरा जो क्वेश्चन है वो दोस्तों एडिंग, एडिंग में है। जैसे देखो थ्री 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 थ्री, ठीक है दोस्तों, चार बार तीन प्लस थ्री थ्री थ्री, एक एक तीन कम होगा, पैटर्न में चलते हैं ऐसे क्वेश्चन, और ऐसे क्वेश्चन अक्सर बहुत सारे COMPETITIVE EXAMS में पूछे गए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे है जैसे चार बार तीन, फिर तीन बार तीन, फिर दो बार तीन, फिर प्लस एक बार तीन, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं। तो इसमें आपको करना क्या, सिंपली यहाँ पे कितने तीन है गिन लो, एक दो तीन चार, चार तीन है तो नीचे चार लिख दो। फिर यहाँ पे कितने तीन है, एक दो तीन, तीन तीन है, फिर यहाँ पे तीन लिख दो। यहाँ पे कितने तीन है, दो तीन है तो दो लिख दो। यहाँ पे कितने तीन है, एक तीन है तो एक लिख दो, ठीक है। अब वो करना क्या है, जब भी प्लस हो तो आपको आगे से स्टार्ट करना है। जैसे फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व का लिख दो यहाँ पे टू, ठीक है दोस्तों। और जो वन बचा उसका ट्वेल्व का वहाँ पे कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा आगे। अब इसमें करना क्या, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन प्लस वन टेन, टेन का जीरो लिख दो और जो वन बचा वो कैरी फॉरवर्ड कर दो। टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स प्लस वन सेवन, ठीक है, सेवन इधर लिख दो। अब ये वन थ्री ज़ा थ्री, ठीक है, थ्री सिंपली इधर लिख दो। तो दोस्तों आपका यही आंसर आएगा थ्री सेवन जीरो टू। जब हम इसको प्ल-, सबको प्लस करोगे तो आपका यही आंसर आएगा थ्री सेवन जीरो टू। अब दोस्तों अब मैं इसको डेसिमल वाले में बदल के दिखा दूँ। देखो दोस्तों जैसे आपका फोर्थ क्वेश्चन है, फोर्थ अब आपको दोस्तों ऐसे भी पूछा जा सकता है, जैसे zero point three three three, ठीक है दोस्तों, प्लस में जीरो पॉइंट थ्री थ्री प्लस में जीरो पॉइंट थ्री। अब डेसिमल वाला क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें आपको करना क्या है, सिंपली तीन गिनो पहले, एक दो तीन, तीन तीन है तीन लिख दो, कितने तीन है, दो तीन है दो लिख दो, दो लिख दो, ठीक है, कितने तीन है, एक तीन है तो एक लिख दो। अब यहाँ पे हमने आगे से शुरू किया था प्लस में, जब आपका सिंपल क्वेश्चन था। अब यहाँ पे डेसिमल वाला क्वेश्चन है तो आपको पीछे से स्टार्ट करना है। देखो वन थ्री जा थ्री, यहाँ पे लिख दो सिंपली थ्री, ठीक है दोस्तों। अब ये टू थ्री जा सिक्स, सिंपली लिख दो सिक्स। अब देखो ये थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है दोस्तों। अब डेसिमल कैसे लगाएं, अब देखो दोस्तों यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर आपको कौन सा दिख रहा है, ये वाला दिख रहा है मेरे को जीरो पॉइंट थ्री थ्री थ्री, ये वाला बड़ा नंबर दिख रहा है। आपको करना क्या है, यहाँ पे बड़े नंबर में किस कितने नंबर के आगे पॉइंट लगा हुआ है, तो एक दो तीन, तीन के आगे पॉइंट लगा हुआ है, तो आप यहीं पर भी तीन के आगे पॉइंट लगाओ, जैसे एक दो तीन पॉइंट, और यहाँ पे कितना है जीरो, आगे कुछ नहीं है तो जीरो मान लो, तो आपको दोस्तों यही आंसर हो जाएगा जब आप इन सबको प्लस करोगे तो जीरो पॉइंट नाइन सिक्स थ्री। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है फिफ्थ क्वेश्चन, ठीक है दोस्तों। अब फिफ्थ क्वेश्चन है, अब मैं कुछ फ्रैक्शन वाले क्वेश्चन लेने वाला हूँ, जैसे जैसे मैंने लिया एट प्लस में सेवन अपॉन में नाइन, ठीक है दोस्तों। आपको इसको प्लस करना है, अगर आप इसको प्लस करने बैठे तो आपको बहुत टाइम लग जाएगा। अगर मैं सिंपल ट्रिक में इसका साथ दिखाऊं आपको तो आपको वो भी अच्छा लगेगा और आप इसको इजीली कर पाओगे। तो आपको करना क्या है, सिंपली जब भी आपका ऐसा है तो आपको ये देखना है कि जो मेरा डिनोमिनेटर है, जो फ्रैक्शन का डिनोमिनेटर है, क्या वो न्यूमरेटर से बड़ा है। अगर बड़ा है तो आप इस ट्रिक को आराम से अप्लाई कर पाओगे। तो आपको करना क्या है, simply eight plus seven upon nine को कुछ नहीं करना, आपको लिख देना बस एट सेवन अपॉन नाइन, आपस में जोड़ देना, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अगर आप इसको और भी आगे सॉल्व करना चाहो तो आप ऐसे सॉल्व कर सकते हो, नाइन एट जा seventy two, seventy two plus seven, seventy two plus seven seventy nine, तो हो जाएगा सेवेंटी नाइन अपॉन में नाइन, ठीक है दोस्तों। यही आपका आंसर हो जाएगा जब आप eight plus seven upon nine को ऐड करोगे। अब दोस्तों यही यही अगर माइनस हो जाता तो उसका भी बता देता हूँ। Six question, eight minus seven upon में नाइन, ठीक है दोस्तों, एट माइनस सेवन अपॉन में नाइन। अब इसमें माइनस आ गया तो आपको सिंपली करना क्या है, जो आगे वाला नंबर है एट, इसमें से वन माइनस कर दो, एट माइनस वन सेवन, हमेशा इस वाले नंबर में से एक माइनस कर दो, eight minus one seven, seven को इधर लिख दो। अब माइनस को लगाने की कोई जरूरत नहीं है आपको। अब ये करो नाइन माइनस सेवन, इन दोनों का डिफरेंस देख लो कितना है, नाइन माइनस सेवन टू, ऊपर लिखो टू और अपन में ये वाला नंबर नाइन। अगर उसको आप आगे भी सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा नाइन सेवन जा सेवन नाइन जा sixty three, sixty three plus two sixty five, sixty five upon में नाइन, यही आपका आंसर है जब आप eight minus seven upon nine करोगे सिक्सटी फाइव अपॉन नाइन। अब सेवन सेवन टाइप देख लेते हैं। अब सेवन टाइप है, अब सेवन टाइप में मैं इसी को थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, जैसे इसी क्वेश्चन को तो मैंने थोड़ा बड़ा कर दिया, जैसे मैं ले लेता हूँ सेवन एट अपॉन में टू, ठीक है दोस्तों, प्लस में सिक्स फोर अपॉन में फाइव, ठीक है दोस्तों। अब इसको आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा। आपको करना क्या है, जो सिंगल डिजिट है, मेरे को सिंगल डिजिट कौन कौन सी दिख रही है, एक सेवन दिख रही है, एक सिक्स दिख रही है, तो सेवन सिक्स को ऐड कर दूंगा, seven plus six thirteen, thirteen इधर आ जाएगा प्लस, और जो फ्रैक्शन वाले क्वेश्चन है उसको अलग ऐड कर दूंगा, फ्रैक्शन वाले पार्ट है उसको अलग ऐड कर दूंगा। अब eight plus two, eight upon में टू प्लस में फोर अपॉन में फाइव, इसको ऐड करूंगा। तो इसके लिए पहले मुझे एलसीएम निकालना पड़ेगा। अब सिंपली करना क्या, आपको एलसीएम की भी ट्रिक दे देता हूँ एक, थर्टीन प्लस में थर्टीन प्लस में टू फाइव ज़ा टेन, नीचे लिख दो टेन, टू फोर ज़ा एट, फाइव एट ज़ा टू फोर ज़ा एट, फाइव एट ज़ा forty, forty plus eight forty eight. ठीक है दोस्तों, आपका आंसर आएगा फोर्टी एट प्लस टेन। अब दोस्तों आगे आपका thirteen plus forty eight upon में टेन। अब दोस्तों आपको करना क्या है, सिंपली इसको जोड़ दो, लेकिन आप जोड़ नहीं सकते दोस्तों। आपका होगा क्या, क्योंकि यहाँ पे जो हमारा टेन जो है ये हमारा डिनोमिनेटर छोटा है न्यूमरेटर से, यहाँ पे तो बड़ा था इसलिए हमने इसको जोड़ दिया था, लेकिन यहाँ पे जो हमारा न्यूमरेटर जो डिनोमिनेटर हमारा न्यूमरेटर से छोटा है, तो आपको करना क्या है, सिंपली डिवाइड कर दो। फोर्टी एट में आप फोर्टी एट को जब टेन से डिवाइड करोगे तो आपका इतना आएगा फोर पॉइंट एट, तो आप इसको ऐसे प्लस कर दो थर्टीन प्लस में फोर पॉइंट एट। ठीक है दोस्तों, थर्टीन प्लस में फोर पॉइंट एट प्लस करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा थर्टीन प्लस फोर कितना होता है, थर्टीन प्लस फोर होता है दोस्तों सेवनटीन, सेवनटीन पॉइंट एट आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों सेवनटीन पॉइंट एट। तो दोस्तों देखा आपने, मैंने कितने इजी तरीके से इसको सॉल्व कर दिया, आंसर लिया है सेवनटीन पॉइंट एट। दोस्तों एक टाइप और है जो कि मैंने आपको पहले क्या बताया था, टॉप सेवन क्वेश्चन लाया हूँ। टॉप सेवन क्वेश्चन तो ये होगा, ये जो टाइप है ये बहुत ही ज़्यादा पूछे गए हैं क्वेश्चन। और दोस्तों अगर ये आपने क्वेश्चन सीख लिया तो आप आराम से कोई सा भी क्वेश्चन कर सकते हैं स्क्वायर रूट वाला। दोस्तों एक स्क्वायर रूट वाली ट्रिक है वो दिखा देता हूँ आपको। जैसे एट, एट्थ पार्ट है दोस्तों, एट्थ क्वेश्चन। अब दोस्तों आपको पूछ लिया जाता है अक्सर, जैसे under root, under root eight plus में अंडर रूट फिफ्टी सेवन प्लस में अंडर रूट थर्टी एट प्लस में अंडर रूट एक सौ आठ प्लस में अंडर रूट वन सिक्सटी नाइन। ठीक है दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं और आपको बोलते हैं सॉल्व करो और एक ऑप्शन टिक करना होता है आपको। तो दोस्तों मैं आपको सिंपल ट्रिक बताऊंगा इसकी, आपको करना क्या है, सिंपली वन सिक्सटी नाइन है तो उसके नीचे भी वन सिक्सटी नाइन लिख लो, लिख लिया। अब दोस्तों वन सिक्सटी नाइन का स्क्वायर रूट कितना होता है, थर्टीन। तो थर्टीन आपको आगे वाले में प्लस कर देना है। थर्टीन जब आप वन जीरो एट में प्लस करोगे तो आपको कितना आएगा, eight plus three eleven, one one two one, एक सौ इक्कीस। अब एक सौ इक्कीस का आपको स्क्वायर रूट कितना होता है, इलेवन। इलेवन आपको आगे वाले नंबर में ऐड कर देना है, इलेवन ऐड कर दिया। अब eight plus one, eight plus one nine, three one, three plus one four, forty nine. अब फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट कितना होता है, सेवन। सेवन आपको आगे वाले नंबर में ऐड कर देना है। फिफ्टी सेवन प्लस सेवन कितना होता है, सिक्सटी फोर। सिक्सटी फोर का स्क्वायर रूट कितना होता है, एट। आपको एट आगे वाले नंबर में ऐड कर देना है, एट एट प्लस सिक्सटीन। अब दोस्तों सिक्सटीन का स्क्वायर रूट कितना होता है, फोर। अंडर रूट सिक्सटीन कितना होता है, फोर। और दोस्तों यही आपका आंसर है फोर, इस पूरे नम-, इस पूरे क्वेश्चन का यही आपका आंसर है फोर। तो दोस्तों देखा आपने, मैंने कितने सिंप्लीफाई वाले क्वेश्चन को कितने इजी तरीके से सॉल्व कर दिया। आप भी ऐसे कर सकते हैं इस ट्रिक के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर देना। अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो के रिगार्डिंग तो कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं उसको अगली वीडियो में पक्का सॉल्व करूंगा। तो चलिए दोस्तों, बाय बाय।